जय माँ मरी आप सभी को, मरी माँ सदा सहाय। आज मैं आपके लिए एक ऐसी साधना और विधि की जानकारी लेकर के आया हूँ, क्योंकि यूट्यूब पर थोड़ा अभी एक मैंने वीडियो देखा तो उसमें मुझे थोड़ा सा गलत लगा कि बाबा आकाश भैरव कौन है। बाबा आकाश भैरव को बारबरीकी करके एक ऋषि से जोड़ा गया कि उनका सर कट के वहाँ पर नेपाल में गिरा और वहाँ पर गिरने के बाद उनकी उत्पत्ति हुई। तो ये ऐसा नहीं है। बाबा आकाश भैरव एक्चुअली में जो सर्वेश्वर महादेव हैं उनके अवतार हैं। ठीक हुआ क्या था कि जब भगवान नरसिंह ने हिरण्यकश्यप का वध किया तो हिरण्यकश्यप के वध के बाद वो बहुत ही प्रलय करने लगे थे। वो इतना उग्र प्रलय करने लगे थे कि सबको, सारी दुनिया को, सृष्टि को, संसार को, हर एक जीव जंतुओं को नष्ट करने में आ चुके थे। नष्ट करने में आने के बाद उन्हें ये लगा कि मैं सारी दुनिया को जब नष्ट करूँगा तो बचाने के लिए कौन बैठे हैं? शिव। तब भगवान शंकर ने सर्वेश्वर महादेव, जिनको आकाश भैरव कहा जाता है, उनका अवतार लिया और यह युद्ध 18 दिनों तक चला था और 18 दिनों के बाद भगवान नरसिंह जी का क्रोध शांत हुआ। तब जाकर के सर्वेश्वर महादेव, जो कि आकाश भैरव ही हैं, उनकी उत्पत्ति हुई। और ये एक ऐसे देवता हैं, इनका गुण रहस्य सूत्र एक ऐसा है कि इनको कोई बांध नहीं सकता। इस, इनको यलंबर, ठीक, या फिर आकाश के देवता माना गया है। और दूसरी चीज़ कि इनको कभी भी अंदर नहीं रखा जाता, ये सब खुले में बाहर में रहने वाले हैं। जिस प्रकार जैसे माता आसमानी बाहर रहती है, वैसे ही आकाश भैरव भी बाहर रहते हैं, वो बाहर ही रहेंगे। इनकी साधना भी पद्धति भी होगी तो आप छत पे करेंगे, बाहर करेंगे, शमशान में करेंगे, सब चीज़ बाहर होगा। क्योंकि ग्रामीण विधि विधान में जैसे हमारे इधर इनको तामसिक भोग भी लगता है, सात्विक भोग भी लगता है। इनकी जो साधना होती है वो 9 दिन की होती है, ठीक, नवरात्रि में, और अन्यथा 21 दिन की साधना होती है। ग्रामीण पद्धति में विधि विधान से इनका मंत्र चलता है, जो कि ग्रामीण एक जटिल मंत्र प्रक्रिया होती है। एक शाबर मंत्र जो प्रक्रिया होती है वो बहुत जटिल होती है। प्रतिदिन आपको 5 या 7 माला करना होता है, क्योंकि इनका मंत्र काफ़ी बड़ा भी होता है और काफ़ी रोचक किस्म का होता है। इनको जो तामसिक में भोग लगता है तो कई लोग भेड़, मेमना ये इनकी बलि देते हैं, और सात्विक में हम लोग जो देते आए हैं भूरे कुमड़े की बलि देते हुए आए हैं इनको, क्योंकि इनके मुकुट में बोलना चाहिए इतना त्रे तीव्र तेज है, एक प्रताप है, इनकी आंखें इतनी तेजस्वी हैं कि अगर वो किसी को देख लें आकाश से ही तो वो मर जाता है। इसका एक और कथन है कि हमारे इधर जो उनकी मूर्ति है, वो बाहर रखी हुई है और आज भी कोई परिंदा उनके ऊपर से शायद नहीं निकल पाता है। ठीक, कारण इसका ये है क्योंकि उनका तेज इतना है ऊपर, उनका जो छत है वो खुला हुआ है, तेज इतना है ऊपर कि वहाँ पर कोई निकलता है तो वो परिंदे को नुकसान हो जाता है। काला आसन इनको अति प्रिय है, काले कपड़े इनको अति प्रिय है। इनको जो भोग लगता है, नींबू, पान, बताशे, लौंग, जायफल, नारियल, अगरबत्ती, धूप, दीप, दक्षिणमुखी दिया, सरसों के तेल का, काले हकीक की माला, इनसे इनके मंत्रों का जाप किया जाता है। और उन मंत्रों को जटिल प्रक्रिया से एक जागृत अवस्था में ला करके अपने लोग कार्य सिद्ध करते हैं, कार्य बनाते हैं, क्योंकि एक ऐसे देवता हैं क्योंकि ये उड़ के मार सकते हैं। कोई भी चीज़ होगी, अगर नीचे से कोई बाँध दिया गया है तो ये उड़ के ऊपर से वार कर सकते हैं। दैट इज़ वाई कोई भी इनको बाँध नहीं सकता। कोई भी देवी देवता अगर जाता है इनको बांधने तो ये फट से उड़ जाते हैं ऊपर आसमान में। ये जो मंत्र इनका दिया जाएगा, वो बड़ा रोचक किस्म का जैसे मैंने बताया और अलग सा होगा, क्योंकि इनके मंत्र के प्रतिदिन पाँच माला जाप से ही आपको काफ़ी भयानक अनुभव होंगे। इनका जो शरीर होता है, क्योंकि बहुत विकराल स्वरूप में होता है, इस कारण से इनका जो मंत्र रहता है, अगर आप जाप करेंगे तो आपको सर्वार्थ सिद्धि योग नहीं, सारी चीज़ें आप वश में कर सकते हैं। चाहे वो कोई भी काम हो, षटक्रम का काम हो, नौ प्रयोग हो उनके, वो बहुत सारे काम आप कर सकते हैं। इस कारण से बाबा आकाश भैरव जो हैं, बोलना चाहिए आकाश के प्रमुख देवता माने गए हैं, क्योंकि वो जैसे बोलते हैं ना पवन पुत्र हनुमान, तो वो पवन की स्पीड से उड़ सकते हैं, वैसे ये भी पवन की स्पीड से हवा हवा को हम देख नहीं सकते, सिर्फ महसूस कर सकते हैं, है ना। वैसे यही इनके साथ भी होता है कि आप इनको महसूस करने में ये समझ में आएगा आपको, मंत्र जाप करने में कि हाँ ये बहुत बड़ी ताकत है और बहुत बड़ी शक्ति है। तो ये बाबा के बारे में थोड़ी मेरे को जानकारी देनी थी, उनके मंत्रों के बारे में जानकारी अगर आप और चाहते हैं तो आप दक्षिणा विधि विधान दे करके मंत्र भी प्राप्त कर सकते हैं। आशा करूंगा आपको जानकारी पसंद आई होगी। जय माँ मरी।